हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे स्टैंडर्ड सेवन्थ का chapter number five, operations on rational numbers. हमने इसका Practice Set 22 शुरू किया है, जिसके हमने दो लेक्चर्स ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं। पहले लेक्चर्स में मैंने आपको टाइप्स ऑफ नंबर्स एंड ये फर्स्ट क्वेश्चन कराया था। लेक्चर 2 में मैंने आपको इसका सेकंड क्वेश्चन कराया था। आज हम करेंगे इसका लेक्चर 3, जिसमें हम आगे का Practice Set सॉल्व करेंगे। अभी आगे का Practice Set काफ़ी सिंपल है, इसमें से काफ़ी सारा पार्ट हम लोगों ने सिक्स स्टैंडर्ड में ऑलरेडी कवर किया है, लेकिन मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि आपने सिक्स स्टैंडर्ड में नहीं किया होगा, क्योंकि कोविड के कारण बहुत सारे चैप्टर्स ओमिट कर दिए गए थे, इसलिए हम एकदम बेसिक से इसको सीखेंगे। चलो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 3। तो इसमें थर्ड क्वेश्चन दिया है, multiply the following rational numbers. हमने एडिशन और सब्ट्रैक्शन कर दिया रैशनल नंबर्स का। ये देखो, नंबर अपॉन नंबर, नंबर के ऊपर नंबर क्या होता है, रैशनल नंबर होता है ना, नीचे जीरो नहीं होना चाहिए बस, तो उसको रैशनल नंबर बोलते हैं। हमको इससे मल्टीप्लाई करना है, तो मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, एकदम ही टाइम पास है ये। मल्टीप्लाई करने के लिए कोई दिमाग नहीं लगाना, आपको सीधा न्यूमरेटर से न्यूमरेटर मल्टीप्लाई करना है एंड डिनोमिनेटर से डिनोमिनेटर। क्या आता है देखो, three two ज़ार सिक्स एंड इलेवन फाइव ज़ार फिफ्टी फाइव। अगर यहाँ पे कुछ कट हो रहा होता तो हम कट कर देते, लेकिन कुछ भी कट नहीं हो रहा, सीधा मल्टीप्लाई करना है बस। ये इसका फाइनल आंसर है। सिंपल है ना, सिर्फ मल्टीप्लाई करना है। टेबल तो आता होगा ना आपको 3 और 11 का, तो उसमें तुरंत आ जाएगा। वीडियो पॉज करके देख लो, जल्दी से नेक्स्ट वाला करते हैं। तो यहाँ पे भी देखो बीच में मल्टीप्लिकेशन का साइन, तो हम लोग क्या करेंगे, न्यूमरेटर से न्यूमरेटर मल्टीप्लाई होगा एंड डिनोमिनेटर से डिनोमिनेटर। लेकिन यहाँ पे एक टेबल में कट हो रहे हैं ना, देखो ये 12 और 15 एक टेबल में जाते हैं, तो हम लोग उसको कट करेंगे। Three four ज़ार twelve and three five ज़ार फिफ्टीन, बस, और तो कुछ कट नहीं हो रहा। अभी जो बचा उसको मल्टीप्लाई कर दो, फोर इंटू फोर आ गया sixteen upon five into five क्या आएगा, फिफ्टी फाइव, फाइव इंटू फाइव आएगा ट्वेंटी फाइव। तो ये सेकंड वाले का आंसर आ गया सिक्सटीन अपॉन ट्वेंटी फाइव। यहाँ पे कुछ कट हो रहा था ना, सेम टेबल में जा रहे थे, इसलिए कट कर दिया। ये स्टेप में भी कट कर सकते हो आगे जाके, लेकिन नंबर्स बड़े हो जाएंगे ना तो कट करना डिफिकल्ट होगा। यहाँ पे नंबर्स छोटे हैं ना, मल्टीप्लाई होने के बाद बड़े बड़े नंबर्स हो जाते हैं, इसलिए उसके पहले ही कट कर देने का। आया समझ में? वीडियो पॉज कर लो, देख लो एक बार क्या किया है। मुझे तो समझ नहीं आ रहा वीडियो पॉज करने क्यों बोल रहा हूँ, ये इतना टाइम पास क्वेश्चन है, सीधा मल्टीप्लाई हो रहा है, कोई दिमाग लगाना ही नहीं है इसमें। उसने ही बोला भाई मल्टीप्लाई करो, तो हमने मल्टीप्लाई करके दे दिया उसको। ओके चलो नेक्स्ट करते हैं। अब उसको लगा कि हमको लग रहा है बहुत ईजी है, तो उसने माइनस साइन दे दिया। तो माइनस साइन से क्या फर्क पड़ता है, माइनस के तो सारे रूल्स हम लोग को पता है। पहले हम लोग क्या करेंगे, पहले लिखेंगे numerator into numerator upon denominator into denominator. अब बताओ ये माइनस है ये प्लस है ना, कुछ नहीं मतलब माइनस इंटू प्लस, दो अलग अलग साइन कभी भी मल्टीप्लाई होगी तो आंसर हमेशा माइनस ही आता है।
ठीक है? सेम साइन मल्टीप्लाई होगी तो प्लस आएगा। अलग अलग साइन है ना, माइनस और प्लस अलग अलग है तो आंसर हमेशा माइनस आएगा। तो ऊपर जो भी आंसर आने वाला है वो माइनस होगा, ठीक है? Eight into three, eight three jar twenty four होता है, लेकिन उसके पहले नंबर्स कट कर लेते हैं ना। ये सारे नंबर्स देखो, नाइन और थ्री एक में जाते हैं, फोर और एट एक में जाते हैं। माइनस से डरना मत, माइनस को नॉर्मली हैंडल करेंगे। तो फोर वन ज़ा, फोर टू ज़ा, ठीक है? फिर ये थ्री वन ज़ार थ्री और ये थ्री थ्री ज़ार नाइन। क्या बचा ऊपर? Two into one, two into one आ गया टू, ओके? नीचे क्या आएगा? नीचे आपको मिलेगा three into one which is nothing but three. तो मस्त इतना बड़ा क्वेश्चन दिया था, उसका आंसर आ गया minus two upon three. Easy है ना? ये आप हमेशा ऊपर नीचे ही कट कर सकते हैं, ऐसे मत करना कि ये और ये दोनों साथ में कट किया। इसके साथ ये या ये नीचे, ऊपर और नीचे ही कट हो सकता है। आया समझ में? ऐसे दिया होगा ना एट इंटू फोर, तो ऐसे मत कट करना, फोर वन जार फोर टू से, दोनों ऊपर ही है, उसके साथ नीचे कुछ होना चाहिए कट करने के लिए। ओके, चलो नेक्स्ट करते हैं। फोर्थ क्वेश्चन में दिया है zero upon six multiplied by three upon four. Question था multiply the following rational number. Zero ऊपर आए तो रैशनल होता है क्या? कमेंट में बताओ मुझे, होता है कि नहीं? डेफिनेटली होता है। जीरो अगर डिनोमिनेटर में आया ना तो रैशनल नंबर नहीं होता। जीरो न्यूमरेटर में इधर भी आ सकता है, इधर भी आ सकता है, लेकिन डिनोमिनेटर में जीरो नहीं आ सकता। तो इसको भी हम लोग लिखेंगे। आपको सोल्यूशन ऑलरेडी मुझे पता है, समझ आ गया है, लेकिन फिर भी लिखो। Zero multiplied by three, numerator is equal to zero, यहाँ पे न्यूमरेटर थ्री है, तो numerator into numerator and denominator into denominator. अब यहाँ पे ना फालतू की मेहनत करने की जरूरत ही नहीं है। जैसे ये जीरो से मल्टीप्लाई होगा, आंसर क्या आएगा? जीरो इंटू थ्री थर्टी आता है क्या? जीरो इंटू थ्री आ जाएगा जीरो। जीरो अपॉन कुछ भी आए क्या फर्क पड़ता है? यहाँ पे ट्वेंटी फोर आ रहा है, सिक्स इंटू फोर मल्टीप्लाई करके ट्वेंटी फोर थाउजेंड आया तो भी फर्क नहीं पड़ता। ऊपर जीरो आ गया ना, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा जीरो। चाहिए तो इसका एक और स्टेप देखो, ऐसे लिख सकते हो, zero into three zero, six into four twenty four. आपको टेबल लिखने का शौक है तो zero divide by twenty four, zero को ट्वेंटी फोर पार्ट्स में डिवाइड करो। जीरो को डिवाइड कर सकते हो क्या? जीरो मतलब कुछ है ही नहीं, तो आंसर जीरो ही आता है। तो ये वाला जो स्टेप है ना, लिखने की जरूरत नहीं है, सीधा इसके बाद आप ये लिख सकते हो, क्योंकि zero multiplied by three is zero. आया समझ में? ओके, तो अभी हम लोगों ने थर्ड क्वेश्चन कर लिया, थर्ड का first, second, third and fourth किया। अब फोर्थ क्वेश्चन करते हैं। फोर्थ क्वेश्चन में दिया है राइट द मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स. अभी सुनने में मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स ऐसा लगता है कि भाई क्या लाटविया का कैपिटल पूछ लिया, लेकिन बहुत ज़्यादा सिंपल है। फर्स्ट क्वेश्चन से शुरू करते हैं। तो लिखा है राइट द मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, पहला है टू बाय फाइव। एक तो सबसे बड़ी गलती ऐसे मत करना कि इधर लिख देना इक्वल टू और आंसर लिख दिया। इक्वल टू मत लिखना क्योंकि multiplicative inverse directly equal to नहीं आता। तो यहाँ पे आप ट्राई करो कि ऐसा एरो डाल दो, ठीक है। जो भी फ्रैक्शन दिया है उसको उल्टा घुमा देंगे तो आ जाएगा आपको मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। सिर्फ फ्रैक्शन को उल्टा घुमाना है, मतलब जो डिनोमिनेटर है वो न्यूमरेटर बन जाएगा, जो न्यूमरेटर है वो डिनोमिनेटर बन जाएगा, बस इतना सा ही करना है। तो टू अपॉन फाइव का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या आएगा? फाइव अपॉन टू। बाप रे, इतना डिफिकल्ट।
समझ में आया कितना सिंपल है? सिर्फ उल्टा किया, लेकिन इधर इक्वल टू मत लिखना है ऐसे, नहीं तो आप बोल रहे हो टू अपॉन फाइव और फाइव अपॉन टू इक्वल है, तो, तो मैथ्स खत्म हो गया इधर ही। आगे कभी जिंदगी में मैथ्स करना ही नहीं पड़ेगा, two upon five equal to five upon two हो गया तो, ठीक है। तो इक्वल टू मत डालो, एरो डालो यहाँ पे। माइनस थ्री अपॉन एट का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स पूछा है। जब भी कोई सिंपल क्वेश्चन आ रहा होगा ना, टेक्स्ट बुक वाले नेगेटिव साइन घुसा कर वहाँ पे अपने को डराते हैं, लेकिन हमको तो नेगेटिव साइन बहुत पसंद है। मुझे पता है मुझे पसंद है, आपको नहीं, लेकिन आपको भी पसंद आ जाएगा। अभी सबसे पहले क्या आएगा इधर, एट है डिनोमिनेटर तो वो बन जाएगा न्यूमरेटर, थ्री है न्यूमरेटर तो वो बन जाएगा डिनोमिनेटर। आप पता है आप माइनस देख के कंफ्यूज हो रहे हैं, माइनस को उधर ही रखो, कोई फर्क नहीं पड़ता, माइनस नीचे लिखो ऊपर लिखो, लेकिन ऊपर लिखेंगे तो ज़्यादा अच्छा दिखता है। ऐसे लिखेंगे ना एट अपॉन माइनस थ्री, इसका मतलब यही होता है, इसका मतलब और इसका मतलब सेम है, माइनस ऊपर लिखो या नीचे लिखो तो ऐसे ही लिख दो, ठीक है। मैंने क्या किया यहाँ पे, मैंने पहले माइनस को इग्नोर किया, थ्री अपॉन एट है ना तो उसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स आएगा एट अपॉन थ्री, एट ऊपर जाएगा थ्री नीचे आएगा, और जहाँ पे माइनस है माइनस उधर ही रहेगा, ओके। यहाँ पे क्या आएगा कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या आएगा। बहुत डिफिकल्ट है, दिमाग लगा के करना, मजाक कर रहा हूँ, बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं है। यह कमेंट में जवाब। चलो देखो क्या आएगा इसका, इक्वल टू मत डालना, पहले तो जो डिनोमिनेटर है थर्टी नाइन वो बन जाएगा न्यूमरेटर और न्यूमरेटर बन जाएगा डिनोमिनेटर, ऊपर माइनस साइन है तो माइनस तो आने ही वाला है। अब सेवन में तो डिनोमिनेटर ही नहीं है, बुद्धिशाली लोग बोलेंगे अरे सर इसका तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है ही नहीं, या तो बोलेंगे अरे इसके नीचे कुछ ले लेते हैं, इसके नीचे वन होता है, seven divide by one seven होता है ना, तो सेवन को आप seven divide by one seven upon one लिख सकते हैं। अब इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या आएगा, न्यूमरेटर क्या है सेवन, तो वो बन जाएगा अपना डिनोमिनेटर, और डिनोमिनेटर वन है वो बन जाएगा न्यूमरेटर, ओके। अब यहाँ पे इन्होंने बहुत सारी चीज़ें मिक्स कर दी, minus seven integer one upon three. तो सबसे पहले तो हम इसको किस में कन्वर्ट करेंगे, इसको हम लोग नॉर्मल फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। तो कैसे करेंगे, ये माइनस साइन ऐसे ही रहने दो, ये क्या होता है थ्री सेवन ज़ार twenty one, twenty one plus one twenty two, तो ये आ जाएगा आपको ट्वेंटी टू अपॉन थ्री। याद है ना कैसे करते हैं, थ्री सेवन ज़ार twenty one, twenty one plus one twenty two, twenty two upon three. Minus को मत देखना, ऐसे मत करना three into minus seven, minus को मैंने अलग से ही रख दिया है, ठीक है। अब ये तो सेम नंबर से ही मैं खेल रहा हूँ, नंबर के साथ कुछ इन्वर्स विनवर्स नहीं निकाला, तो ये इक्वल ही है अब तक, ठीक है। तो ये आ गया minus twenty two upon three. तो इसका इन्वर्स क्या आएगा, इसका इन्वर्स आएगा, पहले तो डिनोमिनेटर क्या बन जाएगा, न्यूमरेटर, न्यूमरेटर बन जाएगा डिनोमिनेटर, तो ये थ्री जो है वो बन जाएगा आपका न्यूमरेटर एंड ट्वेंटी टू जो है वो बन जाएगा डिनोमिनेटर। आगे माइनस साइन है ना, वो माइनस साइन वैसे का वैसा रहेगा, तो आ जाएगा minus three upon twenty two. तो ये थोड़ा अलग हो गया ना, देखो क्वेश्चन क्या था और आंसर क्या है, क्योंकि मिक्स नंबर दिया था ना आपको, तो मिक्स नंबर को पहले आप लोगों ने नॉर्मल फ्रैक्शन में कन्वर्ट किया, आप लोगों ने क्या किया, मैंने ही किया है, आप लोग भी करना अलग से, ठीक है। ये कन्वर्ट किया, फिर इसको हम लोगों ने मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स डाला। यहाँ पे इक्वल टू क्यों डाला है, क्योंकि यही नंबर को मैंने कैलकुलेट किया है, ये तो मैंने इन्वर्स लिखा ना, उल्टा फुल्टा कर दिया, उल्टा फुल्टा सेम नंबर नहीं होता ना, इसको उल्टा फुल्टा करके हम लोगों ने नया नंबर बनाया, ये ऊपर गया उल्टा, ट्वेंटी टू नीचे आया फुल्टा, ठीक है, आया समझ में?
अच्छा, इसमें ये जो लास्ट वाला मैंने करा है, इसमें माइनस अगर यहाँ पे दिया हो ना, सपोज इधर लिखा होता तो भी सेम होता। मैंने बीच में लिखा था, यहाँ पे लिखा था वो भी सही है, यहाँ पे लिखा था वो भी सही है, दोनों जगह मत डालना, नहीं तो माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा। या तो इधर थ्री के सामने लिख दो या माइनस यहाँ पे लिख दो। ट्वेंटी टू के सामने भी लिखते हैं ना तो भी राइट आता है, लेकिन टीचर्स को पसंद नहीं है, पता नहीं क्यों, उनको डिनोमिनेटर से बहुत नफरत है, उनको न्यूमरेटर ही पसंद है। तो हम लोग न्यूमरेटर के साथ माइनस साइन लिख देते हैं या फिर इधर नहीं लिखते और बीच में लिख देते हैं, ठीक है, दोनों करेक्ट आंसर है। तो अलग आंसर दिखा तो ऐसे मत सोचो गलत किया हुआ है। ये माइनस साइन का मतलब क्या है, ये पूरा नंबर एक नेगेटिव नंबर है, ठीक है। वो माइनस में इधर डालूं या इधर डालूं या इधर डालूं, तीनों में से किधर भी डालूं सही होता है, लेकिन जनरली न्यूमरेटर के साथ डालो, टीचर्स को वो पसंद है और मार्क्स तो टीचर्स ही देने वाले हैं, तो जो जैसे वो नचाए आपको नाचना पड़ेगा। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं अब। तो फिफ्थ क्वेश्चन में दिया है carry out the divisions of rational numbers. हमने एडिशन कर लिया, सब्ट्रैक्शन कर लिया, मल्टीप्लिकेशन कर लिया, अब डिविजन्स ऑफ Rational Numbers करना है। अब डिविजन्स ऑफ Rational Numbers में हम लोग एक कॉन्सेप्ट यूज करेंगे जो अभी हम लोग ने इसके प्रीवियस क्वेश्चन में सीखा था, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। तो जब भी आपको बीच में डिवीजन देखे ना, हम लोग इसको जबरदस्ती मल्टीप्लाई में कन्वर्ट कर देंगे, क्योंकि मल्टीप्लाई तो बहुत ईजी था, हमको आता था ना मल्टीप्लाई, डायरेक्ट न्यूमरेटर से न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से डिनोमिनेटर मल्टीप्लाई कर देते। तो इसमें जब भी मल्टीप्लिकेशन करना हो डिवीजन को तो क्या करते हैं, पहले तो ये फोर्टी अपॉन ट्वेल्व ऐसे लिख दिया, ठीक है। ये जो डिवीजन है इसको लिखा मल्टीप्लिकेशन, लेकिन इसको डिवीजन को मल्टीप्लिकेशन लिखा ना तो उसके बाजू में जो ये है ना, ये बुरा मान जाता है, ये बोलता है यार डिवीजन था अभी तुम उसको मल्टीप्लिकेशन कर रहे हो। तो इसको मनाने के लिए हम लोग इसको मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स करते हैं, इसको ऐसे घुमाते हैं उल्टा फुल्टा, जैसे राइड्स में घुमाते हैं ना, उसको झूले पे ऐसे घुमा देते हैं, फोर को ऊपर भेज देते हैं, टेन को नीचे भेज देते हैं, तो वो खुश हो जाता है। तो जैसे ही डिवीजन को मल्टीप्लिकेशन किया, आप लोग इसको घुमा दो, घुमा दो मतलब मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। तो टेन अपॉन फोर का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या हो जाएगा, फोर अपॉन टेन। बस इसके बाद जैसे नॉर्मली मल्टीप्लिकेशन करते हो वैसे ही नॉर्मली मल्टीप्लिकेशन करो। कट हो रहा है क्या यहाँ पे कुछ, देखो अच्छे से कट हो रहा है ना, ये जीरो के साथ ये जीरो कट हो जाएगा ना, टेन फोर ज़ार फोर्टी वैसे, और फोर वन ज़ार फोर और फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व। तो ऊपर क्या बचा, ऊपर बचा four into one which is four upon three into one which is three. डर लग रहा है तो डरो मत, आ-, आठ क्वेश्चन दिए हैं इसमें, पहला क्वेश्चन सॉल्व किया, दो तीन और क्वेश्चन कराऊंगा ना एकदम सिंपल लगेगा। क्या किया मैंने, डिवीजन को जबरदस्ती मल्टीप्लिकेशन लिखा, ऐसे फ्री में नहीं लिख सकते, अगर डिवीजन को मल्टीप्लिकेशन दिया तो इसको झूला खिलाना पड़ता है, तो इसको फोर को ऊपर भेज देंगे, टेन को नीचे कर देंगे, इन्वर्स कर देंगे उसको, ठीक है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। वीडियो पॉज करके देख लो एक बार। नेक्स्ट करते हैं। अब यहाँ पे पागल लोगों ने दोनों जगह माइनस दिया है, ऐसे ही बच्चे माइनस से डरते हैं, तो अभी माइनस को देखो ही मत, ठीक है, जिससे डर लगता है अपन देखते हैं ना कि है ही नहीं वो। वैसे ही हम यहाँ पे क्या करेंगे, डिवीजन है देखो बीच में, तो पहले तो उसको मल्टीप्लाई करना है, तो यहाँ पे ये माइनस टेन अपॉन इलेवन ऐसे ही लिख दिया, फिर डिवीजन को मल्टीप्लाई किया, डिवीजन को मल्टीप्लाई किया तो ये बेचारा उल्टा हो जाएगा, तो टेन नीचे है तो टेन ऊपर आ जाएगा एंड इलेवन नीचे आ जाएगा। अब इसमें देखो माइनस था ना ऊपर, तो माइनस तो ऐसे का ऐसा रहेगा। ओके, अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, अच्छा इसके प्रीवियस क्वेश्चन में भी मैंने एक स्टेप नहीं बताया, फिर से बताता हूँ चलो वो क्वेश्चन भी, लेकिन पहले ये देख लेते हैं। न्यूमरेटर से न्यूमरेटर मल्टीप्लाई करो, एंड डिनोमिनेटर से डिनोमिनेटर। ओके, कुछ कट नहीं हो रहा है यहाँ पे। Minus into minus, same signs अगर मल्टीप्लाई होती है तो आंसर हमेशा प्लस आता है। देखो प्लस इंटू प्लस किया तो भी प्लस, माइनस इंटू माइनस किया तो भी प्लस। सेम साइन मल्टीप्लाई हो रही है तो माइनस इंटू माइनस आ जाएगा प्लस। टेन टेन ज़ार आ जाएगा हंड्रेड अपॉन इलेवन इलेवन ज़ार क्या हो जाएगा वन ट्वेंटी वन। प्लस साइन हमेशा लिखते हैं क्या? कुछ नहीं लिखा मतलब प्लस होता है ना, तो ये प्लस मत लिखो चलेगा। माइनस ज़बरदस्ती दिखाना पड़ता है, प्लस कुछ नहीं मतलब प्लस होता है। अगर यहाँ पे नहीं लिखा है इसका मतलब प्लस ही है तो मत लिखो। आया समझ में? इसको उल्टा किया, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या आएगा टेन अपॉन इलेवन, माइनस है तो माइनस ही आएगा ना मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स में। फिर न्यूमरेटर से न्यूमरेटर मल्टीप्लाई, डिनोमिनेटर से डिनोमिनेटर मल्टीप्लाई। ओके, अब यहाँ पे मैंने डायरेक्टली ऐसे किया था ना, इसमें एक और एक्स्ट्रा स्टेप बता रहा हूँ, वो देख लो कैसे आएगा। ये ऐसे हुआ था ना, टेन अपॉन फोर को फोर अपॉन टेन लिखा बिकॉज डिवाइड बन गया मल्टीप्लाई। फिर नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, न्यूमरेटर से न्यूमरेटर मल्टीप्लाई एंड डिनोमिनेटर से डिनोमिनेटर मल्टीप्लाई। अब इसको कट करो, क्या क्या कट होगा देखो, टेन वन ज़ार, टेन फोर ज़ार और फोर वन ज़ार, फोर थ्री ज़ार। क्या बचा, four into one four upon three into one three. Same answer आया, सिर्फ एक एक्स्ट्रा स्टेप बता दिया मल्टीप्लिकेशन का। ये बताना स्टेप, छोड़ना मत। ओके, आया समझ में? सेकंड वाला ऐसा किया था, वीडियो पॉज करके ये भी देख लो एक बार अच्छे से। अभी भी नहीं समझा है टेंशन मत लो, सिर्फ दो क्वेश्चन किया है, दो तीन और करेंगे एकदम सिंपल लगेगा। एक ही स्ट्रैटेजी है, डिवीजन को ज़बरदस्ती मल्टीप्लिकेशन में कन्वर्ट करो, अगर कन्वर्ट किया तो उसके बाद जो भी है उसको झूला खिलाने का, जो नीचे है वो ऊपर, जो ऊपर है वो नीचे। ओके, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स बोलते हैं उसको। नेक्स्ट करते हैं, यहाँ पे फिर से minus seven upon eight divide by minus three upon six. तो कैसे करेंगे, माइनस सेवन अपॉन एट को ऐसे लिख देंगे, डिवीजन को ज़बरदस्ती लिखेंगे मल्टीप्लिकेशन। जैसे ही डिवीजन को मल्टीप्लिकेशन लिखा, यहाँ पे थ्री नीचे जाएगा और सिक्स ऊपर जाएगा, माइनस जिधर है उधर ही रहेगा, सिक्स अपॉन थ्री। ठीक है, अब ये ऐसे माइनस है ना तो ब्रैकेट डाल देने का ताकि कंफ्यूजन ना हो। ठीक है, फिर ये आ जाएगा numerator into numerator upon denominator into denominator, ऐसे ही है ना। देखो सेवन इंटू सिक्स ये वाला माइनस माइनस दोनों जगह है, एंड एट इंटू थ्री। कुछ कट हो रहा है क्या? देखो सिक्स और एट एक टेबल में जाते हैं, थ्री और सिक्स भी एक टेबल में जाते हैं, तो पहले थ्री में कट करते हैं, थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री टू ज़ार सिक्स, फिर टू वन ज़ार टू, टू फोर ज़ार एट। अब क्या आ जाएगा next step, minus into minus हो जाएगा प्लस सेवन इंटू वन बचा ना खाली, टू भी कट हो गया, सिर्फ वन बचा, तो सेवन इंटू वन हो जाएगा seven upon four into one क्या होता है, फोर इंटू वन हो जाएगा फोर। अगर प्लस से कंफ्यूजन हो रहा है तो नेक्स्ट स्टेप में सिर्फ ऐसा लिख सकते हो सेवन अपॉन फोर, आगे कुछ नहीं लिखा मतलब प्लस ही है ना।
माइनस को देख के डरो मत, कुछ फर्क नहीं पड़ता है हम लोगों को। हम लोगों को सिर्फ डिवाइड को मल्टीप्लाई करने का और इसको उल्टा घुमा देने का, बस। उल्टा घुमाते वक्त याद रखना, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स में मैंने आपको सिखाया था, माइनस है तो इनवर्स करेंगे तो भी माइनस रहेगा ही रहेगा, ऐसे चला नहीं जाएगा। डन। फोर्थ वाला करूँ क्या? अब फोर्थ वाले में और थोड़ा उसने मस्ती किया, क्या किया, बाजू वाले में डिनोमिनेटर दिया ही नहीं। अगर डिनोमिनेटर नहीं दिया तो वो तो हमको पता है कैसे देने का। तो पहले हम लोग क्वेश्चन को लिख देते हैं वापस से। ये ऐसा है ना, माइनस फोर, उसका डिनोमिनेटर नहीं था तो उसको डिनोमिनेटर दे दिया वन। अभी तक मैंने डिवीजन को डिवीजन ही रखा है, सिर्फ माइनस फोर को लिखा माइनस फोर अपॉन वन, क्योंकि हमको उल्टा घुमाना होगा तो नीचे कुछ होना चाहिए ना, तो ही वो ऊपर जाएगा। ओके, अब नेक्स्ट स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, ये डिवीजन को मल्टीप्लिकेशन बना देंगे, तो क्या हो जाएगा, ये टू अपॉन थ्री तो ऐसे ही आएगा, ये डिवीजन बना मल्टीप्लिकेशन तो क्या हो जाएगा, वन ऊपर फोर नीचे, ऊपर माइनस था ना, देखो वन ऊपर फोर नीचे, ऊपर माइनस था तो माइनस तो रहेगा ही रहेगा, और ब्रैकेट डाल देने का ताकि कंफ्यूजन ना हो। अब तो ईजी हो गया, मल्टीप्लिकेशन में क्या होता है, numerator into numerator, denominator into denominator, तो आ जाएगा two multiplied by minus one upon three multiplied by four. ठीक है, अब ये टू के आगे कोई साइन नहीं है, मतलब क्या है वो प्लस है ना, कोई साइन नहीं मतलब प्लस। ठीक है, अब कट करते हैं, ये टू वन ज़ार टू, टू टू ज़ार फोर, और तो कुछ कट नहीं हो रहा, प्लस वन, ये प्लस वन है इंटू माइनस वन, तो प्लस इंटू माइनस, अलग अलग साइन मल्टीप्लाई होगी तो आंसर हमेशा माइनस आएगा, अलग अलग तो माइनस, तो इसका आंसर क्या आएगा, ऊपर आएगा minus one into one, one into one बहुत डिफिकल्ट टेबल है, टेबल बुक में चेक करो, वन आएगा आंसर, एंड नीचे क्या है, three multiplied by two which is six, देख लो यहाँ पे थ्री टू ज़ार सिक्स, खत्म हो गया। एक एक्स्ट्रा स्टेप क्या था इसमें, इसको डिनोमिनेटर नहीं दिया तो हमने डिनोमिनेटर उसको वन दे दिया बस, बाकी सब तो प्रीवियस क्वेश्चन जैसा ही है। और यहाँ पे एक ही नंबर माइनस था तो माइनस इंटू माइनस करके प्लस नहीं हुआ, लास्ट तक माइनस बेचारा अकेला रहा ही आंसर में। वीडियो पॉज करके देख लो एक बार, खुद के नोटबुक में कॉपी भी करना है। नेक्स्ट करते हैं, अब टाइम पास की हद, मिक्स नंबर्स दे दिए हैं, देखो यहाँ पे, तो मिक्स नंबर्स को पहले हम लोग नॉर्मल फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे, कैसे करेंगे वो तो हम लोग को ऑलरेडी आता है, तो डिवीजन चेंज नहीं कर रहा हूँ, अभी डिवीजन ही रहने दे रहा हूँ। फाइव टू ज़ार टेन प्लस वन इलेवन, तो न्यूमरेटर आ जाएगा इलेवन, डिनोमिनेटर तो फाइव ही है उसका। डिवीजन को डिवीजन ही रखा है इसलिए उल्टा पुल्टा कुछ मत करो। इधर देखो डिनोमिनेटर सिक्स है तो यहाँ पे भी डिनोमिनेटर सिक्स ही रहेगा, लेकिन न्यूमरेटर क्या आएगा, सिक्स फाइव ज़ार थर्टी प्लस थ्री, थर्टी थ्री। तो क्वेश्चन हमने कन्वर्ट कर दिया, डिफिकल्ट नंबर्स दिख रहे थे लेकिन उनको सिंपल बना दिया। अब सिंपल हो गए तो डिवीजन को मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, कैसे होगा देखो, इलेवन अपॉन फाइव को ऐसे ही रखा, डिवीजन को बनाया मल्टीप्लिकेशन, तो ये सिक्स ऊपर आ जाएगा, थर्टी थ्री नीचे आ जाएगा। ओके, अब मल्टीप्लिकेशन तो बहुत ही सिंपल है, न्यूमरेटर होगा न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई एंड डिनोमिनेटर होगा डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई। तो अभी कट करके देखो, इलेवन और थर्टी थ्री एक में जाते हैं, इलेवन वन ज़ार, इलेवन थ्री ज़ार, फिर थ्री वन ज़ार, थ्री टू ज़ार, और कुछ तो एक टेबल में जा नहीं रहा है, तो फाइनल आंसर लिखेंगे। ऊपर क्या आएगा, one into two, two upon नीचे क्या देखो, फाइव इंटू वन क्या आएगा, टेबल बुक में चेक कर लो, फाइव इंटू वन आ जाएगा फाइव।
इजी है ना? इतना डिफिकल्ट क्वेश्चन दिया था और आ गया टू अपॉन फाइव। हीरो बन के रूल मत बनाना, अच्छा यहाँ पे टू है इधर फाइव है इसलिए आंसर टू अपॉन फाइव है, वो ऐसे ही कोइंसिडेंस है कि वो आ गया, आंसर कुछ भी आ सकता है, पूरा मेथड फॉलो करना, ऐसे ही मत लिखना अरे ऐसा आया तो टू अपॉन फाइव लिख देंगे, अगर यहाँ पे फोर होता तो आंसर फोर अपॉन फाइव आएगा, ऐसा कुछ रूल नहीं है, ठीक है, अपना खुद का मत बनाओ। नेक्स्ट करते हैं, कॉपी कर लिया नोटबुक में, नहीं किया तो वीडियो पॉज करके कर लो। डन। सिक्स्थ क्वेश्चन, होमवर्क दे दूं, क्या बोलते हो? इजी है ना? चलो वीडियो पॉज करो और खुद से करो, फिर मैं जो करूँगा उससे कंपेयर करके चेक करना। कर दो वीडियो पॉज। ऐसे आया होगा आपको, माइनस फाइव अपॉन थर्टीन ऐसे रहने दिया, डिवीजन को बनाया मल्टीप्लिकेशन तो ये उल्टा हो जाएगा, ट्वेंटी सिक्स ऊपर सेवन नीचे। फिर मल्टीप्लिकेशन तो बहुत ही सिंपल है, न्यूमरेटर से न्यूमरेटर मल्टीप्लाई, डिनोमिनेटर से डिनोमिनेटर मल्टीप्लाई। थर्टीन और ट्वेंटी सिक्स एक ही टेबल में जाते हैं तो थर्टीन वन ज़ार थर्टीन टू ज़ार, और कुछ कट नहीं हो रहा है, माइनस फाइव इंटू टू तो five into two ten, minus into यहाँ पे कुछ नहीं मतलब प्लस ना, माइनस इंटू प्लस क्या होता है माइनस, नीचे बचा one into seven which is seven, तो आंसर आ गया माइनस टेन अपॉन सेवन। आया आपको राइट आंसर? तो कमेंट में मुझे बताओ कि हम लोग ने खुद से किया सिक्स्थ क्वेश्चन और हमने उसका सही आंसर निकाला है। नहीं आया सही आंसर तो भी टेंशन मत लो, आगे और दो क्वेश्चन है वहाँ पे सही निकाल लेना। ओके, चेक कर लो कहाँ पे मिस्टेक किया है। चलो नेक्स्ट करते हैं। सेवेंथ क्वेश्चन में दिया है nine upon eleven divide by minus eight. हम लोगों ने एक क्वेश्चन ऑलरेडी ऐसा किया है, यहाँ पे माइनस एट को पहले खुश करना पड़ेगा, उसके नीचे कुछ नहीं है तो नीचे कुछ देना पड़ेगा उसके, एंड फिर इसको सॉल्व करेंगे। ये भी खुद से ही करना है, करो वीडियो पॉज और अभी के अभी खुद से करो, ऐसा मत सोचो सब कुछ होमवर्क दे रहा हूँ। मैंने आपको पांच क्वेश्चन पहले सॉल्व करा है, उसके बाद आपको खुद से करने को दे रहा हूँ, ठीक है। कर दो वीडियो पॉज। ऐसे आ गया होगा, पहले माइनस एट को लिखा minus eight upon one, denominator नहीं है ना बेचारे के पास तो उसको डिनोमिनेटर दिया। नाइन अपॉन इलेवन तो ऐसे ही कॉपी किया, डिवीजन भी ऐसे ही कॉपी किया। जैसे ही डिवीजन को मल्टीप्लिकेशन बनाया नाइन अपॉन इलेवन तो ऐसे ही रहेगा, लेकिन ये माइनस एट अपॉन वन क्या हो जाएगा, उल्टा, वन ऊपर जाएगा एट नीचे आएगा, माइनस उधर का उधर, ठीक है। फिर ये तो मल्टीप्लिकेशन हो गया, वो तो ईजी है, न्यूमरेटर से न्यूमरेटर मल्टीप्लाई, डिनोमिनेटर से डिनोमिनेटर मल्टीप्लाई। अब नाइन के आगे साइन नहीं है मतलब प्लस, प्लस इंटू माइनस, अलग अलग साइन मल्टीप्लाई हो रहा है तो आंसर माइनस ही आएगा, अलग अलग है ना प्लस और माइनस, तो आंसर माइनस आएगा। Nine into one nine, eleven into eight eighty eight, खत्म हो गया आंसर। ईजी है, कहीं पे मिस्टेक किया क्या? चेक करो, साइन मिस्टेक नहीं किया है ना। डन, नेक्स्ट करते हैं। अरे बाप रे, नेक्स्ट में तो ऊपर फर्स्ट वाले में डिनोमिनेटर नहीं दिया, अब क्या करने का, क्या क्या करने का, सेम मेथड है। पहले के पास न्यूमरेटर है डिनोमिनेटर नहीं है, तो फाइव को क्या लिखा, ये फाइव को नीचे वन दे सकता हूँ ना, तो फाइव को लिखा फाइव अपॉन वन। अच्छा ये फाइव नीचे लिखा है, जैसे ही फाइव अपॉन वन लिखा तो अपन न्यूमरेटर डिनोमिनेटर सेम हाइट पे लिख सकते हैं, ठीक है, ऐसा लिख सकते हैं। डिवीजन को डिवीजन रहने दिया और टू अपॉन फाइव को टू अपॉन फाइव लिखा, लेकिन जैसे ही ये फाइव अपॉन वन ऐसे लिखा, डिवीजन को मल्टीप्लिकेशन बनाया तो उसके बाद जो आ रहा है ना उसको उल्टा कर देने का, डिनोमिनेटर फाइव ऊपर आ जाएगा एंड न्यूमरेटर टू नीचे आ जाएगा। अब मल्टीप्लिकेशन तो बहुत ही टाइम पास है, न्यूमरेटर से न्यूमरेटर मल्टीप्लाई, डिनोमिनेटर से डिनोमिनेटर मल्टीप्लाई, तो five into five upon वन इंटू टू। कुछ कट हो रहा है क्या? कुछ भी कट नहीं हो रहा, दोनों प्राइम नंबर्स है, तो फाइव इंटू फाइव आ जाएगा twenty five upon one into two आ जाएगा टू। खत्म, यही है आंसर। सिंपल है ना? आगे नहीं दिया था उससे क्या फर्क पड़ता है, आगे पीछे कहीं पे भी नहीं दिया हो, डिनोमिनेटर नहीं है तो वन तो ले ही सकते हैं, तो इसको डिनोमिनेटर दे दिया फ्री में। आया समझ में? तो हमने डिवीजन भी सीख लिया Rational Numbers का। वीडियो पॉज करके देख लो एक बार, खुद के नोटबुक में कॉपी कर लो। हो गया? तो आज लेक्चर थ्री में मैंने आपको क्वेश्चन थ्री कराया, उसके चार क्वेश्चंस कराए, क्वेश्चन फोर कराया, उसके भी पाँच क्वेश्चन सॉल्व कराए, क्वेश्चन फाइव कराया, उसके ऑल एट क्वेश्चन सॉल्व करा दिए। एंड इसी के साथ हमारा Practice Set 22 यहाँ पे खत्म हो गया। तीन लेक्चर्स किए हम लोग ने Practice Set 22 के। पहले लेक्चर में थियरी, टाइप्स ऑफ नंबर्स वो सब सीखा और फर्स्ट क्वेश्चन किया। सेकंड लेक्चर में सिर्फ सेकंड क्वेश्चन किया। थर्ड लेक्चर में थ्री फोर फाइव पूरा खत्म किया एंड Practice Set 22 हो गया। अगर आपने आगे के videos नहीं देखे ना तो यहाँ पे राइट साइड में कॉर्नर में प्लेलिस्ट का लिंक आएगा, उसमें आपको लाइन वाइज सारे Practice Set मिल जाएंगे। ठीक है, तो लेक्चर वन लेक्चर टू भी वहाँ पे Practice Set 22 का मैंने दिया हुआ है। वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करें, इसका लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर करें ताकि उनको भी Practice Set 22 and Rational Numbers का एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन सब कुछ ईजी लगे। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम ऐसे ही सारे Practice Set के डिटेल्ड सोल्यूशंस अपलोड करते रहेंगे। बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि जैसे ही मैं Practice Set 23 अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन आ जाए और आप कोई भी इंपॉर्टेंट लेक्चर मिस ना करें। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये लेक्चर कैसा लगा। Thank you so much for watching this video.